अस्सलाम वालेकुम first year students. Last time हम लोगों ने जो टॉपिक पढ़ा था वो था आप लोगों का बस टपोलॉजीज़ का। हमने देखी थी टपोलॉजी क्या होती है, डिफरेंट टाइप्स की टपोलॉजीज़ दो थी, हमने वो देखी थी कि कितने टाइप्स की टपोलॉजीज़ हैं, और हमने बस टपोलॉजी के बारे में पढ़ा था कि बस टपोलॉजी किस तरह से वर्क करती है, उनकी सारी डिटेल देखी थी। आज हम लोगों का जो टॉपिक होगा वो आज हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट जो टोपोलॉजी है बस के बाद Star Topology, वो क्या चीज़ है, वो किस तरह से वर्क करती है और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को हम लोग रीड आउट करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं कि हम लोग Star Topology क्या है, Star Topology में कंप्यूटर्स को हम किस तरह से अरेंज करते हैं। मैंने आप लोगों को टोपोलॉजीज़ का बताया था कि टोपोलॉजी क्या होती है, कि हम कंप्यूटर्स जो आपस में हम लोगों ने कनेक्ट करवाने हैं कम्युनिकेट करने के लिए, तो हम उनको किस तरह से अरेंज करेंगे, फिज़िकली किस तरह से अरेंजमेंट होगी उसकी, हम इसको हमने टोपोलॉजी का नाम दिया था। फिर हमने बस टोपोलॉजी देखा था कि बस टोपोलॉजी में हम लोगों के जो कंप्यूटर्स होते हैं वो सारे के सारे एक सेंट्रल वायर होती है, इसके थ्रू कनेक्ट होते हैं और वो किस तरह से डाटा को ट्रांसमिट करते हैं, हम लोगों ने ये चीज़ देखी थी। आज हम Star Topology में देखेंगे Star Topology में कंप्यूटर्स को किस तरह से अरेंज करते हैं, हम उसको देखेंगे। इसकी डेफिनेशन पे आएँ, ठीक है, हम वो देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन में कह रहे हैं कि all computers in star topology are connected with central device, ठीक है। ये देखें आप लोगों को कंप्यूटर्स नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। तो दरमियान में आप लोगों की एक सेंट्रल डिवाइस है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हब। मतलब जितने भी कंप्यूटर्स हैं वो एक डिवाइस होती है, उसके साथ अटैच होते हैं, कनेक्ट होते हैं, ठीक है। उस सेंट्रल डिवाइस को हम लोग हब बोलते हैं, ठीक है। Star topology is mostly use in client server network. अच्छा स्टूडेंट्स, दो तरह के नेटवर्क होते हैं जो कि आप लोगों के सिलेबस में अभी मैंने आप लोगों को नहीं करवाए, ठीक है। वो टाइप्स कह लें उसके नेटवर्क्स की, कि हम नेटवर्क की टाइप्स कह लें, आप यही कह सकते हैं कि पीयर टू पीयर होता है, क्लाइंट सर्वर होता है। बस टोपोलॉजी में जो आपके कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं वो पीयर टू पीयर होते हैं। इनमें जो आप लोगों की Star Topology है, इसमें जो कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं वो किस तरह का एटमॉस्फेयर होता है, क्लाइंट सर्वर का एटमॉस्फेयर होता है। क्लाइंट सर्वर से क्या मुराद है कि एक सर्वर कंप्यूटर एक सुपर कंप्यूटर है, मोस्ट पावरफुल कंप्यूटर है, और जो क्लाइंट्स हैं वो ज़्यादा पावरफुल नहीं है। उन्होंने जो भी अपनी रिक्वेस्ट फुलफिल करवानी है तो वो क्या करते हैं, क्लाइंट से, वो क्लाइंट कंप्यूटर सर्वर से रिक्वेस्ट करते हैं, सर्वर उनकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करता है। तो इस तरह का एटमॉस्फेयर होता है क्लाइंट सर्वर कंप्यूटर्स में, ठीक है। और पीयर टू पीयर में मैंने आप लोगों को बताया था कि पीयर टू पीयर में हर कंप्यूटर्स का सेम स्टेटस होता है, कोई क्लाइंट सर्वर नहीं होता। हर जितनी भी होती हैं एसेसरीज़ वगैरह, जो भी चीज़ें वगैरह होती हैं, रिसोर्सेज वगैरह होते हैं, वो हर कंप्यूटर अपना अपना ऑन करता है और क्या करता है, उसको किसी से रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन क्लाइंट सर्वर एटमॉस्फेयर में क्या होता है, एक सर्वर होता है, सुपर कंप्यूटर होता है जिसके पास सारे रिसोर्सेज होते हैं, क्लाइंट रिक्वेस्ट करते हैं, कोई भी अगर उन्होंने अपनी किसी भी नीड को, कोई भी रिक्वायरमेंट फुलफिल करवानी है तो वो सर्वर को रिक्वेस्ट करते हैं, सर्वर उसकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करता है, ठीक है। तो ये जो आप लोगों का टोपोलॉजी है, आप लोगों की Star Topology है, इसमें जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं वो किसके साथ कनेक्टेड होते हैं, आप लोगों के एक सेंट्रल डिवाइस के साथ कनेक्टेड होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हब कहते हैं, ठीक है।
तो Star Topology किस एटमॉस्फेयर में यूज़ होती है? क्लाइंट सर्वर एटमॉस्फेयर में इसको हम यूज़ किया यूज़ करते हैं। और क्लाइंट सर्वर नेटवर्क किस टाइप का होता है वो मैंने आप लोगों को अभी बता दिया, ठीक है। अब हम लोग इसकी वर्किंग पे आ जाते हैं कि ये वर्क किस तरह से करता है। वर्क से क्या मुराद है कि जो कंप्यूटर्स हैं वो आपस में किस तरह से कम्युनिकेट करते हैं, ये इसकी वर्किंग है। तो हम वर्किंग पे आते हैं, वर्किंग को देखते हैं, कहते हैं तो जो सेंडिंग कंप्यूटर है जो डाटा को सेंड करता है, ठीक है, जो डाटा जिसने भी रिसीव करना है, रिसीविंग, ठीक है, वो किसको सेंड करता है पहले आप लोगों का इस फॉर एग्जांपल ये आप लोगों का सेंडर है, ये क्या है, सेंडर है, इसने डाटा को सेंड करना है। तो ये ये डाटा सेंड करेगा किसको, हब को सेंड करेगा। हब आ गया, हब का काम है, डिवाइस का काम है, ठीक है, वो डाटा को क्या करती है, जिस जिस कंप्यूटर के पास भी डाटा आप लोगों का, ठीक है, रिसीव करना है जिसने, क्योंकि ये जो सेंडर है ये सिर्फ डाटा को सेंड नहीं करेगा, ये साथ एड्रेस भी सेंड करेगा कि जिसके पास जाना है। तो ये आ, इसका काम है कि इसने हब को सेंड कर देना है डाटा को और साथ एड्रेस जिसके जिसने डाटा को रिसीव करना है। तो हब ने आगे क्या करना है, आप लोगों ने डाटा बाकी जितने भी कंप्यूटर्स है सेंडर को छोड़ के, ठीक है, वो उसने तमाम कंप्यूटर्स को डाटा को सेंड कर देना है, ठीक है। वो सारे कंप्यूटर्स क्या करेंगे, एड्रेस को मैच करेंगे, जिसके साथ एड्रेस मैच हो जाएगा वो डाटा को रख लेगा। फॉर एग्जांपल ये रिसीवर है आपका, बाकी कंप्यूटर्स क्या कर देंगे, उसको डिस्कार्ड कर देंगे, इग्नोर कर देंगे। इसकी वर्किंग इस तरह से होगी, ठीक है। Sending computer sends the data to the hub, hub sends data to the receiving computer. Hub आगे क्या करती है, रिसीविंग कंप्यूटर को भेज देती है, ठीक है। ये डिपेंड करते हैं, नॉर्मली क्या होता है, जो हब होती है ये डम डिवाइस होती है, मतलब जिसको नहीं पता होता कि रिसीविंग कंप्यूटर कौन से, वो सबको सेंड कर देती है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे ये चीज़ मेंशन नहीं है, तो फिर जो जो वो क्या करते हैं, आप लोगों के जो रिसीविंग कंप्यूटर्स होते हैं वो डाटा के साथ एड्रेस को मैच करते हैं, जिसका एड्रेस मैच कर जाता है वो कंप्यूटर डाटा को अपने पास रख लेते हैं, बाकी उसको डिस्कार्ड कर देते हैं, इस तरह से होता है, तो ठीक है। तो हब ने आगे क्या करना होता है, डाटा को रिसीविंग कंप्यूटर को, ठीक है, भेजना होता है। Each computer in star network communicate with central hub. जितने भी कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, उन्होंने जिसके साथ भी कम्युनिकेट करना है, जिस भी कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट करना है, वो पहले किसके साथ, इस सेंट्रल हब से कम्युनिकेट करेंगे। अपनी जो भी डाटा है, डाटा को सेंड करना है, ठीक है, या डाटा को, को रिसीव करना है, जो डाटा को सेंड करने के लिए नॉर्मली कम्युनिकेट किया जाता है। फिर हब आगे डाटा को क्या कर देती है, आगे सेंड कर देती है। तो वो जितने भी डाटा को सेंड करना है वो किसके साथ कम्युनिकेट करता है, पहले हब के साथ। मतलब इसमें जो मेन रोल परफॉर्म कर रही है वो आपकी हब है, तमाम कंप्यूटर्स इस हब के साथ कनेक्टेड होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। आपको इसकी वर्किंग की भी समझ आ गई। आगे हम लोग देखते हैं इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। इसको मेंटेन करना और मॉडिफाई करना इस नेटवर्क को आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि तमाम कंप्यूटर्स को हमने हब के साथ कनेक्ट करना है। मतलब अगर हमने कोई और कंप्यूटर, यहाँ पे चार कंप्यूटर्स, अगर हमने फिफ्थ कंप्यूटर को इसके साथ कनेक्ट करवाना है इस नेटवर्क के साथ, हम क्या कर देंगे, उसको हब के साथ जोड़ देंगे, ठीक है। तो इसलिए इसको मेंटेन करना और मॉडिफाई करना आसान है। उसके बाद सेकंड वन, एडिंग और removing computers can be done without disturbing the network. मतलब हमने कोई कंप्यूटर ऐड करना है, किसको रिमूव करना है, हम हब के साथ ईजिली उसको कनेक्ट करवा देंगे, रिमूव करवा देंगे, हमारा बाकी का नेटवर्क डिस्टर्ब नहीं होगा, जिस तरह से मैंने अभी आप लोगों को करके दिखाया। अगर इसको रिमूव करना है, इसको यहाँ से डिस्कनेक्ट करवा देंगे हब से, तो ईजिली परफॉर्म इसमें कंप्यूटर्स को ऐड करवाना और रिमूव करवाना ईजिली हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फाइंडिंग फॉल्ट्स वेरी सिंपल, ठीक है। अगर कोई कंप्यूटर में प्रॉब्लम होने लग गई है तो फॉल्ट को आपको फाइंड आउट करना बहुत आसान है। अगर ये कंप्यूटर क्या हो गया, फॉल्टी कंप्यूटर बन गया है, तो हम इसको ईजिली यहाँ से डिस्कनेक्ट करवा सकते हैं, क्योंकि ये बाकी के नेटवर्क को डिस्टर्ब नहीं करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे यही वो बात की है कि single computer failure does not bring down the whole network, ठीक है। तो जो सिंगल कंप्यूटर है वो बाकी के होल नेटवर्क पे इफेक्ट नहीं करता है। इसके अलावा ये रिलैक्सिबल फ्लेक्सिबल है अदर टोपोलॉजी से ज़्यादा, और मोस्ट कॉमनली यूज्ड आप लोगों की जो टोपोलॉजी है वो यही यूज़ होती है क्योंकि ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल है देन अदर टोपोलॉजीज, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम इसके डिसएडवांटेजेस भी देख लेते हैं। देखें कोई भी आप लोग नेटवर्क यूज़ करते हो, उनके एडवांटेजेस के साथ ड्रॉबैक्स भी या डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। वो तो हर चीज़ के कुछ ना कुछ एडवांटेजेस होते हैं, कुछ ना कुछ डिसएडवांटेजेस होते हैं। तो हम इसके डिसएडवांटेजेस भी आते हैं कि ठीक है, हाँ, अगर इसकी हब में प्रॉब्लम आ गई है, अगर हब में प्रॉब्लम आ गई तो ये पूरे का पूरा नेटवर्क ही फेल हो जाएगा, ठीक है। अगर डिवाइस ने, इस डिवाइस ने काम करना छोड़ दिया तो कंप्यूटर्स बिल्कुल भी आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते, सारे कंप्यूटर्स आपस में क्या हो जाएंगे, एक दूसरे से उनका जो कनेक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो मेन आपकी जो है वो हब रोल परफॉर्म कर रही है, अगर हब भी फेल हो गया तो सारे का सारा नेटवर्क आपका ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है। It requires a large length of cable to connect computers, ठीक है। आपकी इसमें जो केबल्स की जो लेंथ है वो ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है और ये एक्सपेंसिव है, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, लेकिन ये जो आपकी बस टोपोलॉजी है उससे ज़्यादा एक्सपेंसिव है, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी। अब हम नेक्स्ट टोपोलॉजी पे मूव करते हैं, वो हम लोगों की रिंग टोपोलॉजी है। रिंग तो आप लोगों को पता होगा कि रिंग किस तरह की होती है, कि गोल सी रिंग होती है, ठीक है। रिंग की फॉर्म में आप लोगों का हम नेटवर्क क्रिएट करते हैं इसमें, ठीक है। तो वो रिंग की फॉर्म में आपस में कंप्यूटर्स क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, नाम से ही आप लोगों को पता चल रहा है, ठीक है। ये आप लोगों को यहाँ पर डायग्राम भी नज़र आ, आ रही है, ठीक है। रिंग की फॉर्म में आप लोगों के कंप्यूटर कनेक्टेड है। ये देखें, मैं आप लोगों को पहले ही इसकी बल्कि ये फर्स्ट कंप्यूटर है, ये सेकंड कंप्यूटर है, ये थर्ड कंप्यूटर है, ये फोर्थ कंप्यूटर है, या तो हम कहेंगे ये फर्स्ट है और ये क्या है, लास्ट कंप्यूटर है, ठीक है। जो लास्ट कंप्यूटर है वो फर्स्ट कंप्यूटर के साथ दोबारा से कनेक्ट हो गया, तो एक रिंग सी बन जाती है, इसलिए हम इसको रिंग टोपोलॉजी बोलते हैं। यहाँ हम लोग देखते हैं रिंग टोपोलॉजी में इसकी क्या डेफिनेशन है, ठीक है। इन रिंग टोपोलॉजी में each computer is connected to the next computer, ठीक है, with the last one connected to the first. मतलब हर कंप्यूटर जो है, अगर पहला कंप्यूटर वो सेकंड से कनेक्टेड है, सेकंड कंप्यूटर थर्ड से कनेक्टेड है, थर्ड फोर्थ से, और फोर्थ कंप्यूटर आप लोगों का, ठीक है, अगर टोटल फोर कंप्यूटर हैं, फोर्थ कंप्यूटर आप लोगों का फर्स्ट कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ तक आप लोगों की समझ आ गई है। इसकी वर्किंग को हम लोग देख लेते हैं कि इसकी वर्किंग किस तरह से होगी, हम लोग वो चीज़ देख लेते हैं, ठीक है। Every computer is connected to next computer in a ring, मतलब हर कंप्यूटर क्या है आप लोगों का, यहाँ पे देखते हैं कि हर कंप्यूटर नेक्स्ट कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड है, ये इससे नेक्स्ट कंप्यूटर के साथ, ये इससे नेक्स्ट कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। Each computer receives message from the previous computer. For example अगर ये सेंडर है, ठीक है, अगर इसने मैसेज भेजना है तो अपने से नेक्स्ट कंप्यूटर को ये मैसेज भेज देगा, ठीक है। फिर ये वाला जो कंप्यूटर होगा ये इसको ट्रांसफ़र कर देगा, ये इसको ट्रांसफ़र कर देगा। इस तरह से आपका मैसेज आपका क्या करेगा, मूव करेगा। जो रिक्वायर्ड कंप्यूटर होगा वो उसको रख लेगा, ठीक है। Each computer receives message from the previous computer transmit to the next computer. इसी तरह से इसने भेजना है, ये इसको पास करेगा, ये इसको पास करेगा, ये ऐसे आप लोगों को चलता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपका रिसीवर ये है, ये इसको पास करेगा, ये इसको पास करेगा। अगर इसका इस, इसी ने डाटा को रिसीव करना तो ये अपने पास रख लेगा, अगर इसने रिसीव नहीं करना ये नेक्स्ट के को पास कर देगा वो डाटा, ठीक है। दी मैसेज फ्लो, तो मैसेज इस तरह से क्या होता है, क्लॉक वाइज आपका आपका क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है। तो message flows in one direction, एक डायरेक्शन में। The message is passed around the ring until it reaches the correct destination. मतलब ऐसे मैसेज आप लोगों का पास होता जाएगा जब तक उस करेक्ट डेस्टिनेशन तक ये पहुंच नहीं जाता। अब हम इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को देख लेते हैं। It is less expensive than star topology, ये ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है Star Topology की निस्बत, जो जो कि अभी मैंने आप लोगों को टोपोलॉजी बताई है। Every computer has equal access to the network, ठीक है। हर कंप्यूटर की क्या होती है, नेटवर्क में इक्वल एक्सेस होती है ईजिली, ठीक है। आप लोगों के क्या होते हैं वो आप हर कंप्यूटर क्या कर रहा होता है, एक्सेस कर रहा होता है आप लोगों के, ठीक है। डिसएडवांटेजेस में क्या है, failure one computer in the ring can affect the whole network. अगर ये एक कंप्यूटर क्या हो जाए, ख़राब हो जाए, तो क्या होता है, पूरे का पूरा होल नेटवर्क इससे इफेक्ट करता है, ठीक है। तो आपका जो डाटा की ट्रांसमिशन है वो आपकी रुक जाती है, क्योंकि ये एक डायरेक्शन में मूव कर रही है, पहला दूसरे को, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को, इस तरह से आप लोगों की ट्रांसमिशन हो रही है, ठीक है। इसको ट्रबल शूट करना बहुत बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर किसी में कंप्यूटर में या किसी जगह पे कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको फाइंड आउट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। और इसमें कंप्यूटर्स को ऐड करना और रिमूव करना ये ये ज़्यादा आसान नहीं है, इससे आपका होल नेटवर्क क्या करता है, इफेक्ट होता है, ठीक है। यहाँ तक आप लोग इसको रीड कीजिएगा, ठीक है, आप लोग याद कीजिएगा इंशाल्लाह। बाकी आप लोगों की ट्री टोपोलॉजी रह गई है, मैश टोपोलॉजी रह गई है, इंशाल्लाह हम इसको नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। यहाँ तक स्टूडेंट्स अगर आप लोगों को ना समझ आई हो, किसी जगह पे कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।